नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं सुमन। आज के इस बुलेटिन में हम बात करेंगे मोदी की नकली और चाइनीज गारंटी की। bihar में कांग्रेस को मिली बड़ी जीत की। कर्नाटक के पूर्व डिप्टी सीएम ईश्वरप्पा ने बढ़ाई भाजपा की टेंशन की। नहीं पहुंचेगी बीजेपी 400 पार सट्टा बाजार के दावे की। बात करेंगे चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति पर केंद्र के जवाब की। और बुलेटिन के अंत में हम जानेंगे क्या सच में rahul gandhi की लोकप्रियता से लोग कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। इसके साथ ही और भी कई महत्वपूर्ण खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मोदी की गारंटी एक बहुत बड़ा विश्वासघात, ये नकली और चाइनीज होने के अलावा और कुछ नहीं। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का भाजपा पर वार, बोले पीएम अपने करीबी दोस्तों को फायदा पहुंचाने के लिए कुछ भी कर रहे। bihar में कांग्रेस को मिली एक और बड़ी कामयाबी, पप्पू यादव अब कांग्रेस की टिकट पर लड़ेंगे लोकसभा चुनाव। अपनी जन अधिकार पार्टी का कांग्रेस में किया विलय। इस दौरान यादव ने कहा कि दुनिया के सबसे बड़े तानाशाह से लड़ने की हिम्मत केवल rahul gandhi में है। नोट गिनते गिनते गर्म हो जाती है मशीनें, फिर भी विपक्ष चाहता है कि कार्रवाई ना हो। राइजिंग भारत समिट 2024 में बोले गृह मंत्री अमित शाह। साथ ही कहा कि कोई कुछ भी कर ले, भ्रष्टाचार करने वालों पर कठोर कार्रवाई होगी और वो जल्द ही जेल की सलाखों के पीछे होंगे।
दस मशीन sbi की गिनते गिनते थक जाती है, गर्म हो जाती है, और ये कहते हैं कार्यवाही ना हो। जो करप्शन करेगा उस पर कठोर कार्यवाही होगी और जेल की सलाखों के पीछे भी जाएगा।
कर्नाटक के पूर्व डिप्टी सीएम ईश्वरप्पा ने बढ़ाई भाजपा की टेंशन। बगावत के बाद येदियुरप्पा के बेटे विजेंद्र के खिलाफ लड़ेंगे लोकसभा चुनाव। बता दें कि अपने बेटे को टिकट न मिलने से चल रहे थे नाराज। ये जरूरी नहीं कि आयोग तभी स्वतंत्र होगा जब सिलेक्शन पैनल में सीजीआई या कोई न्यायिक व्यक्ति जुड़े। चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति वाले कानून पर केंद्र ने दिया जवाब। साथ ही कहा कि इलेक्शन कमीशन एक स्वतंत्र संस्था, विपक्ष की याचिका का मकसद सिर्फ राजनीतिक विवाद खड़ा करना है। भारत दुनिया का तीसरा सबसे प्रदूषित देश, छियानवे प्रतिशत आबादी ले रही दूषित सांस। वहीं 2023 की इस लिस्ट में बांग्लादेश सबसे ऊपर तो पाकिस्तान दूसरे नंबर पर। बीजेपी किसी भी हाल में नहीं जाएगी 400 पार, सट्टा बाजार ने किया दावा। बोले कि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को सिर्फ तिरालीस सीटें मिलेंगी। इसके अलावा छत्तीसगढ़, एमपी और गुजरात में सुपड़ा साफ होगा। लड़कियों को हर महीने दस हजार और पिचहत्तर रुपए लीटर petrol, डीजल पैंसठ। तमिलनाडु में डीएमके ने अपने घोषणा पत्र में किए कई चौंकाने वाले ऐलान। साथ ही श्रीलंकाई तमिल नागरिकों को भारतीय नागरिकता देने की बात भी कही। भाजपा में शामिल हुई तेलंगाना की पूर्व राज्यपाल तमिलिसाई सुंदरराजन, दो दिन पहले दिया था गवर्नर पद से इस्तीफा।
तमिलनाडु सीएम करते हैं तुष्टिकरण की राजनीति, केंद्रीय मंत्री शोभा करंदलाजे का बड़ा आरोप, बोले कि उनकी राजनीति ने कट्टरपंथी तत्वों को दिन रात हिंदुओं और भाजपा कार्यकर्ताओं पर हमले करने के लिए प्रोत्साहित किया है। मैं नहीं बदली, कश्मीर के हालात बदले। 180 डिग्री यू टर्न पर जेएनयू छात्रा संघ की पूर्व नेता सहला रशीद का बड़ा बयान। साथ ही कहा कि हमने देखा है कि किस प्रकार PM Modi की रैली में आम कश्मीरी खड़े थे। कांग्रेस की सीडब्ल्यूसी मीटिंग में फाइनल हुए बंगाल के 12 लोकसभा सीटों के नाम, इसमें नेता प्रतिपक्ष अधीर रंजन चौधरी का नाम पक्का। वहीं टीएमसी सभी बयालीस सीटों पर उतार चुकी है अपने उम्मीदवार। बेटे के जन्म के बाद सिद्धू मूसेवाला के परिवार वालों की बड़ी टेंशन, स्वास्थ्य मंत्रालय ने भेजा नोटिस, साथ ही आईवीएफ ट्रीटमेंट को लेकर पंजाब सरकार से मांगा जवाब। अवैध रोहिंग्या मुसलमान प्रवासियों को भारत में बसने का कोई अधिकार नहीं, केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दिया जवाब, कहा कानून के मुताबिक इन पर सख्त कार्रवाई करेंगे। दिल्ली के प्रगति मैदान में चल रहा स्टार्टअप महाकुंभ, PM Modi बोले कि बीते दशकों में हमने देखा कि भारत ने आईटीआई और सॉफ्टवेयर सेक्टर में अपनी छाप छोड़ी, वहीं अब इनोवेशन और स्टार्टअप कल्चर का ट्रेंड लगातार बढ़ता हुआ दिख रहा है। जाहिर तौर पर मैं ही हाजीपुर से प्रत्याशी, वो लड़ना चाहें तो चुनौती स्वीकार है, पशुपति पारस को चैलेंज देते हुए चिराग पासवान का बड़ा बयान। बैंक ऑफ बड़ौदा ने होली पर ग्राहकों को दिया बड़ा तोहफा, होम लोन पर ब्याज दर घटाकर प्रोसेसिंग फीस में दी छूट। हरे निशान के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स नवासी अंक बढ़कर बहत्तर हजार एक सौ एक पर हुआ बंद, तो वहीं निफ्टी 21 अंक की तेजी के साथ इक्कीस हजार आठ सौ उनतालीस पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां, अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। खबरों में सबसे पहले हम बात करेंगे मोदी की नाकामियों को उजागर कर रहे कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की। जी हाँ, खड़गे को जहां मौका मिल रहा वो वहीं चौका लगा रहे हैं। खड़गे मोदी के पीछे हाथ धोकर पड़े हैं, क्योंकि उनका कहना है कि मोदी देश को धोखा दे रहे हैं, जिसके चलते उन पर नजर बनाए रखना जरूरी है। ऐसे में आइए जानते हैं मोदी कहां पर बड़ी चूक कर गए जो खड़गे के हाथों बुरी तरह फंस गए। लेकिन इससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और आज के इस बुलेटिन news को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर जरूर कीजिएगा। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे PM Modi की कमियों को बारीकी से पढ़ रहे हैं और उन्हें जहां भी कमी दिखाई देती है देश की जनता के सामने रख रहे हैं। बुधवार को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा और उन्हें धोखेबाज करार दिया। खड़गे ने कहा कि लद्दाख के लोगों ने संविधान की छठी अनुसूची के तहत सुरक्षा की मांग की है, मगर बाकी गारंटियों की तरह ही संवैधानिक अधिकार सुनिश्चित करने की मोदी की गारंटी खोखली और चाइनीज है। दरअसल केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख को राज्य का दर्जा और छठी अनुसूची के तहत संवैधानिक सुरक्षा दिए जाने की मांग को लेकर प्रदर्शन हो रहा है। संविधान की जिस छठी अनुसूची के तहत सुरक्षा की मांग की जा रही है वो आदिवासी संस्कृति की रक्षा और उसके संरक्षण के लिए है। जम्मू कश्मीर से 2019 में आर्टिकल 370 हटाने के बाद इसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया था, जिसमें एक जम्मू कश्मीर और दूसरा लद्दाख था। हालांकि अब लोगों ने राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग की है, जिसके लिए वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वहीं चीन मुद्दे पर बोलते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि 2014 के बाद से PM Modi और उनके चीनी समकक्ष के बीच कम से कम 19 दौरे की आमने सामने की बातचीत हो चुकी है। इसके बावजूद मोदी सरकार 2020 से पहले यथास्थिति सुनिश्चित करने में विफल रही है। चीन ने देपसांग प्लेन्स, हॉट स्प्रिंग्स और गोगरा क्षेत्रों में भारतीय इलाकों पर कब्जा करना जारी रखा है। साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस लद्दाख की रक्षा और हमारी सीमाओं पर हमारे राष्ट्रीय हितों को सुरक्षित रखने के लिए प्रतिबद्ध है। एक तरफ कांग्रेस मोदी सरकार की दुश्मन बनी हुई है, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी के लोग ही पार्टी को खाए जा रहे हैं। दरअसल कर्नाटक में बीजेपी से नाराज नेताओं ने बीजेपी की पोल खोल दी है और मोदी को खुद के गिरेबान में झांकने की सलाह दे दी है। ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए इस खास रिपोर्ट में। बीजेपी कांग्रेस पर अक्सर परिवारवाद का आरोप लगाती है, लेकिन कभी भी अपने गिरेबान में झांक कर नहीं देखती। यह आरोप किसी दूसरी पार्टी के नेता ने नहीं, बल्कि यह आरोप बीजेपी के नेता व कर्नाटक के पूर्व डिप्टी सीएम के एस ईश्वरप्पा ने लगाया है। दरअसल ईश्वरप्पा लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी उम्मीदवारों की आई दूसरी लिस्ट से नाराज है। ईश्वरप्पा ने कर्नाटक की हावेरी लोकसभा सीट से अपने बेटे के ई कंटेंस के लिए टिकट की मांग की थी, लेकिन बीजेपी ने हावेरी सीट से पूर्व सीएम बसवराज बोम्मई पर विश्वास जताया, जिसके बाद ईश्वरप्पा के तेवर बागी हो गए हैं और उन्होंने पूर्व सीएम बी एस येदियुरप्पा के बेटे बी वाई विजयेंद्र के खिलाफ शिवमोगा से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। इसके साथ ही उन्होंने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि कर्नाटक में भाजपा अच्छी स्थिति में नहीं है। कर्नाटक की जनता और पार्टी के कार्यकर्ता तो भाजपा के पक्ष में है, लेकिन यहाँ की व्यवस्था खराब है। उन्होंने येदियुरप्पा पर परिवारवाद के आरोप लगाते हुए कहा कि मोदी जी कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी एक परिवार के हाथ में है, लेकिन कर्नाटक भाजपा में भी यही स्थिति है। कर्नाटक भाजपा में भी एक परिवार का कब्जा है, हमें इसका विरोध करना होगा। वहीं ईश्वरप्पा के अलावा कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री डीवी सदानंद गौड़ा, कराडी संगना व जेसी मधुस्वामी भी बागी तेवर में दिख रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक ये तीनों नेता कांग्रेस में शामिल होकर बीजेपी के खिलाफ उतर सकते हैं और बीजेपी को लोकसभा चुनाव में भारी नुकसान पहुंचा सकते हैं। नुकसान तो भाजपा को पहुंचाना तय है, क्योंकि कर्नाटक में तो केवल एक नेता ने बीजेपी से छलांग लगाई, लेकिन bihar में पूरी की पूरी पार्टी ही कांग्रेस में शामिल हो गई। तो वो कौन सी है पार्टी और क्या है उसके मकसद, देखिए इस खास रिपोर्ट में। लोकसभा चुनाव से पहले bihar में कांग्रेस को बड़ी जीत मिली है, क्योंकि जन अधिकार के सुप्रीमो पप्पू यादव अपनी पार्टी समेत कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। वहीं bihar की राजनीति में चल रही उथल-पुथल के बीच कांग्रेस के लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि जो दिग्गज अब कांग्रेस में शामिल हुए हैं उनके लिए पार्टी नेता पवन खेड़ा ने कहा कि जन अधिकार पार्टी और पप्पू यादव किसी परिचय के मोहताज नहीं है। पप्पू यादव एक कद्दावर नेता है। वे कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व, नीतियां और दिशा से प्रभावित होकर कांग्रेस में शामिल हुए हैं। जन अधिकार पार्टी का कांग्रेस में विलय साधारण नहीं है, बल्कि ऐतिहासिक है। इधर कांग्रेस में ज्वाइन होते ही पप्पू यादव ने एक्स पर लिखा कि आज से आजीवन कांग्रेस के साथ हैं। देश के भविष्य राहुल को प्रधानमंत्री बनाना मेरा लक्ष्य रहेगा। युवा, किसान, महिला, वंचित समाज को न्याय दिलाना ये संकल्प है हमारा। इसके अलावा rahul gandhi की तारीफ करते हुए जाप सुप्रीमो ने कहा कि दुनिया के सबसे बड़े तानाशाह से लड़ने की हिम्मत rahul gandhi में है। rahul gandhi और priyanka gandhi का विश्वास मेरे लिए सब कुछ है। दो लोगों के विश्वास ने हमें हिम्मत दी है। हिंदुस्तान के लोगों का दिल किसी ने जीता है तो वो rahul gandhi है। किसी ने लोगों में उम्मीद जगाई है तो वो rahul gandhi है। उनकी सामाजिक न्याय को लेकर जो कमिटमेंट है, हमने उससे प्रभावित होकर कांग्रेस में शामिल होने का फैसला किया है। हम लालू यादव और तेजस्वी यादव के साथ मिलकर 2024 का चुनाव और 2025 का विधानसभा चुनाव भी जीतेंगे। आपको बता दें कि पप्पू यादव पूर्णिया सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। उनकी पत्नी रंजीत रंजन कांग्रेस की राज्यसभा सांसद हैं और उनके बेटे सार्थक भी कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। सूत्रों के मुताबिक पप्पू यादव को कांग्रेस में शामिल कराने के पीछे priyanka gandhi ने अहम भूमिका निभाई है। bihar में कांग्रेस को मिली बड़ी जीत पर क्या है आपके विचार, कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और आज की सबसे बड़ी खबर देखने के लिए इस वीडियो पर क्लिक करें। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।